दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ट्वेल्थ पास करने के बाद आप आगे चल के software developer कैसे बन सकते हैं। दोस्तों, आज के समय में बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो आगे चल के टेक्नोलॉजी के फील्ड में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं। आगे चल के वे Software engineer या फिर software developer बनना चाहते हैं। दोस्तों, अगर आपका भी सपना है कि आगे चल के आप एक software developer बने या फिर आप जानना चाहते हैं कि एक software developer कैसे बनते हैं, तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको software developer के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं, जैसे कि software developer क्या होते हैं, इनका काम क्या होता है, इसके लिए कौन सा कोर्स करना होता है, software developer की जॉब आप कैसे पा सकते हैं, इनकी सैलरी क्या होती है, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं software developer के बारे में। दोस्तों, आइए सबसे पहले आपको बताते हैं कि software developer क्या होते हैं और इनका काम क्या होता है। दोस्तों, एक software developer कंप्यूटर और मोबाइल के सॉफ्टवेयर के विकास करते हैं, यानी कि उसका निर्माण करते हैं, यानी कि वे कंप्यूटर में या फिर मोबाइल में जो सॉफ्टवेयर होते हैं उनका बनाते हैं। ये सारा काम करना एक software developer का काम होता है। दोस्तों, software developer एक प्रोग्रामर होता है जो सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग की कोडिंग करता है। इसके साथ साथ software developer प्रोग्राम की जो भी समस्याएँ आती है, यानी कि सबसे पहले तो वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की कोडिंग करता है और कोडिंग में अगर कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है किसी भी समय में मोबाइल में या फिर कंप्यूटर में, तो उसको ठीक करना भी इनका काम होता है। तो ये होते हैं एक software developer. अब आपको बताते हैं कि अगर आप एक software developer बनना चाहते हैं तो कौन सी योग्यताएं हैं जो आपके पास होनी चाहिए। दोस्तों, एक software developer बनने के लिए बेसिकली आपके पास ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए। ट्वेल्थ आपका साइंस स्ट्रीम से होना कंपलसरी होता है और ट्वेल्थ में कम से कम पीसीएम रहता है तो ज़्यादा बेनिफिट्स आपको यहाँ पे मिलता है। इसके साथ साथ कम से कम साठ परसेंट मार्क आपका ट्वेल्थ में यहाँ पे मांगा जाता है। इसके साथ साथ आपको अपना ग्रेजुएशन पूरा करना होता है। ग्रेजुएशन में आप कर सकते हैं बीटेक कर सकते हैं कंप्यूटर साइंस के फील्ड में, या फिर आप बीएससी कर सकते हैं कंप्यूटर साइंस के फील्ड में, यानी कि कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड ही आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। और अगर आपके Software engineering के फील्ड में रहता है तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलता है आगे चल के इसकी फील्ड में, क्योंकि आगे चल के आपको software developer ही बनना है। अब आइए आपको बताते हैं कि सॉफ्टवेयर बनने के लिए कौन से लैंग्वेज है जो आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। तो डिग्री के साथ साथ कुछ लैंग्वेज हैं जैसे कि Java, C plus plus, H T M L, P H P, Python, Ruby, JavaScript, ये कोडिंग के कुछ लैंग्वेज है जो आपको ज़रूर पता होना चाहिए। ये आप कोर्स के दौरान भी आपको इसमें पढ़ाया जाता है, पर आप चाहे तो अलग से इंटर्नशिप और वगैरह कर सकते हैं जो कि छः महीने या फिर साल भर का होता है। ये सारी अगर चीज़ें आप सीखे रहते हैं तो आपको ज़्यादा बनने में सहायता मिलती है और आसानी से आप एक software developer बन पाएंगे। अब आइए आपको बताते हैं कि एक software developer एक्चुअल में बनते कैसे हैं, यानी कि ट्वेल्थ से लेके एक software developer बनने तक का पूरा प्रोसेस क्या होता है। दोस्तों, एक सॉफ्टवेयर बनने के लिए, software developer बनने के लिए सबसे पहले अपना ट्वेल्थ पास कर ले। ट्वेल्थ आपका साइंस स्ट्रीम यानी कि पीसीएम से होना कंपलसरी होता है और साठ परसेंट मार्क होना चाहिए।
इसके साथ साथ ट्वेल्थ जैसे आप पास कर लेते हैं, इसके बाद आपको अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करना होता है। ग्रेजुएशन अगर आप बीटेक करते हैं तो उसके लिए जे डबल ई एंट्रेंस एग्जाम आयोजित किया जाता है, जिसे आपको क्लियर करना होता है। इसके बाद आप बीटेक इन कंप्यूटर साइंस या फिर Software engineering के फील्ड में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर सकते हैं। कंप्यूटर साइंस के भी फील्ड में अगर आपने ग्रेजुएशन पूरा किया है, जैसे कि बीएससी कंप्यूटर साइंस या फिर बीसीए कोर्स किया है, फिर भी आप software developer बनने के लिए योग्य रहते हैं। इसके साथ साथ आप चाहे तो आप कई सारे इंटर्नशिप वगैरह भी कर सकती हैं, जैसे कि जिसमें आपको C plus plus, Java, H T M L जो कोडिंग के लैंग्वेज होते हैं वो सारी चीज़ें आपको इंटर्नशिप में सिखाई जाती है, जिससे आपको जॉब मिलने में काफ़ी आसानी होती है। ये सारी चीज़ें सीखने के बाद आपको किसी भी सॉफ्टवेयर कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करना होता है और, और वहाँ पे आपका लिया जाता है नॉर्मल सा इंटरव्यू, और इंटरव्यू को क्लियर करके आप बन जाते हैं एक software developer. दोस्तों ये हो गया आपका जॉब। आप प्राइवेट में जाना चाहते हैं, कई सारी कंपनियां आपके कॉलेजेस में आती है, जैसे कि आप बीटेक वगैरह कर रहे हैं, अच्छी कॉलेज से कर रहे हैं, तो वहाँ पे प्लेसमेंट के थ्रू भी आप एक software developer की जॉब पा सकते हैं और वहाँ से लाखों रुपए मंथली की अर्न कर सकते हैं। अब आइए आपको बताते हैं कि आप एक software developer अगर आप बन जाते हैं तो आपको कितनी salary मिलती है। दोस्तों एक software developer की अगर हम स्टार्टिंग salary की बात करें तो लगभग चार से छः लाख रुपए प्रति ईयर इनकी स्टार्टिंग पैकेज होती है, और जैसे जैसे इनका एक्सपीरियंस बढ़ता रहता है आगे चल के इनकी salary लाखों रुपए मंथली के भी हो सकती है। दोस्तों I hope आप समझ गए होंगे कि एक software developer एक्चुअल में बनते कैसे हैं, इसके लिए क्या-क्या करना होता है, क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए, सारी जानकारी इस वीडियो में दे दी है। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड कोई भी आपके मन में क्वेश्चन हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।